नमस्कार किसान मित्रों, स्वागत है आपका अपने Krishi Kheti यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे kalonji की फसल में जो जड़ गलन या तना गलन रोग लग रहा है या बहुत सारे किसानों की समस्या उत्पन्न हो रही है कि उनकी कलौंजी की फूल में जो फूल आ रहे हैं वो ऊपर से सूख रहे हैं। आदि बातों पर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। किसान साथियों, कलौंजी की फसल में जड़ गलन या तना गलन जैसी बीमारियां फंगस के द्वारा उत्पन्न होती हैं। तो साथियों, आज हम जानेंगे कि कलौंजी की फसल के लिए कौन सा फंगिसाइड बेस्ट रहता है। तो साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं, हम जो सिजेंटा का अमिस्टार टॉप आता है, ये एक सिस्टमेटिक फंगिसाइड है, आप इसका काम में ले सकते हैं। साथियों, इस अमिस्टार में एजोस्ट्रोबिन जो कि अठारह पॉइंट टू प्रतिशत आता है, इसके अलावा डाइफेनोकोनाजोल ग्यारह पॉइंट चार प्रतिशत आता है। इसको हम पच्चीस एम एल प्रति टंकी में मिला करके काम में ले सकते हैं। इसके अलावा साथियों, आप धानुका का जो कोनिका आता है उसमें कसागोमाइसिन फाइव प्रतिशत और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड आता है पैंतालीस प्रतिशत डब्ल्यू पी। साथियों, इसमें जो कसागोमाइसिन आता है वह सिस्टमेटिक फंगिसाइड होता है और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड जो कि पैंतालीस प्रतिशत डब्ल्यू पी में आता है वह एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है। तो साथियों, आप धानुका का आप इस कोनिको फंगिसाइड का इस्तेमाल भी आपकी कलौंजी की फसल में कर सकते हैं। यह आप इसका इस्तेमाल आप पच्चीस एम एल प्रति लीटर में कर सकते हैं। साथियों, इसके अलावा आप जो सिजेंटा का कवच आता है जो कि एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड के नाम से जानते हैं, इसका भी काम ले सकते हैं, या फिर एम पैंतालीस जो कि मैंकोजेब के नाम से जानते हैं, इसका भी काम में ले सकते हैं। इस, इसके अलावा साथियों, आप रोको जिसे जिसमें थाइफेनोनाइट मिथाइल सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी आता है, ये एक सिस्टमेटिक फंगिसाइड होता है। इसका इस्तेमाल भी आप अपनी कलौंजी की फसल में जड़ गलन, तना गलन या फूल सूखने की समस्या आ रही है उसमें कर सकते हैं। साथियों, इन फंगिसाइड के साथ आप जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं प्रोपेनोफॉस जो कि एक सिस्टमेटिक फंगिसाइड है, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथियों, अगर आप प्रोपेनोफॉस का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप इमिडाक्लोप्रिड का लगभग पच्चीस एम एल प्रति टंकी में मिला करके इन्हीं के साथ स्प्रे कर सकते हैं, ताकि साथियों इस समय जो आपकी कलौंजी की फसल में फ्लावरिंग हो रही हैं तो उसमें बहुत सारे रस चूसने वाले कीटों का प्रकोप भी देखने में मिल सकता है। अगर आप इमिडाक्लोप्रिड का इस्तेमाल करते हैं या फिर प्रोपेनोफॉस का इस्तेमाल करते हैं तो रस चूसने वाले कीटों का प्रकोप कम हो जाएगा, जिससे आपकी कलौंजी की फसल में जो पीलापन है वो दूर हो जाएगा। इसके अलावा साथियों, जब आपकी कलौंजी की फसल में डोडिया बन जाए, जैसे कि इस समय देखने में मिल रही हैं, डोडिया बन चुकी हैं, तो आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं पचास ग्राम प्रति टंकी में मिलाकर। साथियों, अगर आपकी कलौंजी की फसल में इन रोगों को डिजीज़ का प्रकोप ज़्यादा है तो आप धानुका की कोनिका के साथ आप इसके अलावा इसके साथ आप चार ग्राम प्रति टक्की में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन मिलाकर स्प्रे करें, क्योंकि साथियों एक एंटी बैक्टीरियल का काम करता है। अगर आपकी kalonji की फसल में बैक्टीरियल जनित कोई रोग होगा तो उसमें लड़ने में काफ़ी मदद मिलेगी स्ट्रेप्टोसाइक्लिन से। तो आप चार ग्राम प्रति टंकी में आप धानुका के जो कोनिका काम मिलेंगे, इसमें जो कसागोमाइसिन फाइव प्रतिशत आता है और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड जो कि पैंतालीस प्रतिशत डब्ल्यू में आता है, काफ़ी अच्छी मदद मिलेगी। तो साथियों, आप kalonji की फसल में इन फंजीसाइड का इस्तेमाल करके आपकी kalonji की फसल में अच्छी पैदावार ले सकते हैं। इसके अलावा साथियों, अगर आपकी kalonji की फसल में कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। साथियों, अगर आपने अब तक हमारे अपने Krishi Kheti यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।